UTTAR PRADEsh सरकार के निर्देश पर बिजनौर जिला पुलिस सड़क सुरक्षा सप्ताह मना रही है, जिसमें यातायात संबंधी नियमों के बारे में जानकारी दी जा रही है। परंतु ब्लॉक जलीलपुर मुख्यालय से 200 कदम की दूरी पर इंडेन गैस एजेंसी के सामने नशे में धुत एक बाइक सवार ने आगे जा रही बाइक में जोरदार टक्कर मार दी, जिस कारण बाइक चालक अपनी मां के साथ गिर गया। हादसे में बाइक चालक को गंभीर चोट आई है। जलीलपुर के ग्राम नवादा निवासी राहुल कुमार पुत्र निर्मल सिंह अपनी मां के साथ चांदपुर से कुछ जरूरी सामान लेने जा रहा था। तभी अचानक पीछे से शराब के नशे में बाइक चला रहे सुनील पुत्र विकास निवासी गंधौर आया। तभी सुनील ने राहुल की बाइक में जोरदार टक्कर मार दी, जिस कारण राहुल और उसकी मां बाइक से नीचे गिर गए। दुर्घटना में राहुल के पैर की हड्डी में फ्रैक्चर आया है। राहुल को निजी चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। पुलिस के लाख प्रयास के बाद भी शराब पीकर वाहन चलाने में कमी नहीं आ रही है। लोग शराब के नशे में बाइक सहित अन्य वाहन चलाते हैं तथा ऐसे लोगों को दुर्घटना का शिकार बना देते हैं जो यातायात के नियमों का पालन कर रहे होते हैं। सड़क दुर्घटनाओं में कमी होने का नाम नहीं ले रही है। लगातार सड़क दुर्घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, जिसको लेकर जिला प्रशासन भी सतर्क है। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।